क्या भी उन रोग में से एक है जिने हील्स में अक्सार दर्द रहता है जिनकी एडिया अक्सार फट जाती है और पैरों में बहुत ज़्यादा खिचाब रहता है और इसी वज़े से उनका चलना फिरना भी मुश्किल हो जाता है तो आज का विदियो आपके लिए है अब देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपकी हैथ कोज प्रिटी आज आपके साथ शेर करने जा रहे हैं कुछ बहुत ही आसान एक्सार जो एडियों में दर्द से आपको छुटकारा दिलाएंगी इन एक्सार इसको आप कभी भी और कहीं भी कर सकते हैं घर के दूसरे काम करते वे भी या फिर ओफिस का काम करते वे भी तो चलिए बिनादेर के सीखते हैं कि इन्थे कड़ना कैसे हैं कहीं लोगों को हील्स में यहां दर्द होता है और कहीं लोगों को इसके साथ पैर और हील के बीच पे यहां पर बहुत तीज खिचाव भी महसूस होता है और यह कभी को इस तरह फ्लोर पर अख लीजिए यह बॉटल अब में यूज नहीं करती आप चाहें तो पुरानी बॉटल ले सकते हैं और अगर आप घर में यूज की जाने वाली बॉटल ले रहे हैं तो मेक्शियर आप इसे एक्सराइस करने के बाद धोले चलिए अपने पैर इस तर अनों पैरों को करने में आपको परिशानी आ रही है तो एक पैर फ्लोर पर रख लीजिए और दूसरे पैर से आप इस तरह रोल कीजिए यह एक्साइज इतनी इजी है कि इसे किसी भी उम्र के लोग कर सकते हैं बस देखिए कि इसे करते समय आपको बहुत ज़्यादा तकल और उसके बाद बारी-बारी से हम राइट और लेफ पैर से बॉटल को टच करेंगे आपको अपने पंजे से बॉटल को टच करना है इस एक्साइस को करते समय आप देखेंगे जब आप पंजों से बॉटल पर ग्रिप बनाते हैं तो आपकी एडी पर भी दबाव पड़ता है यह आपका ब्लड सर्कुलेशन बहतर बनाने में मदद करता है जिससे आपके पैरों में दर्द की समस्या एडी में दर्द की समस्या दूर होती है तीस्टे एक साइस के लिए आप पुचाहिए एक हैंकी या फिर एक टाल इन्हें इस तरीके से पैरों के आगे बिचा लीजिए अब पैरों को हैंकी के कॉर्णर पर रख दे इसके बार हैंकी को इस तरह ग्रिप बनाकर सिकोड़ें जब हैंकी पूरा से कोड़ जाएं तो फिर से इससे पहला लें और इसे रिपीट करें यह एक साइस करने में बहुत ही आसान है साथे साथ यह पैरों में दर्द और एडियों में दर्द से बहुत जल्दी शुटकारा भी तिलाती है कि आप इसे ऑफिस का काम करते हुए या फिर घर के दूसरे काम करते हुए भी कर सकते हैं दोस्तों एडिया फिर तलबों में दर्द या फिर उनका फटना ये दिखाता है कि आपकी बॉड़ी बहुत ही स्टेफ हो गई है और जिसकी वज़े से आपका ब्लड सर्कूलेशन भी धीमा चल रहा है इसे की और करने के लिए बहुत जरूरी है कि आप अपनी ओबरॉल बॉडी पर ध्यान दे समय निकाल कर कुछ देर के लिए घुमने जाए अगर आपका बाहर जाना मुम्किन नहीं है तो कोशिश करें कि घर में ही सीडिया चड़ कर और उतर कर या फिर इधर दर घुम कर आ अपनी डेफिजन्स के बारे में पता लगाई है तो इन एक साइज इसको घर पर ट्राइ कीजिए और इन्हों ने आपको कैसे रिजल्स दिये मुझे कॉमन सेक्शन में जरूर बताए और ऐसे ही अमेजिंग हेल टिप से अबडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करना ना भ